कि क्या होता है आपके जैसे बहुत सारे मरीज है और जो परिशान है जो आपकी जैसे भटक रहे हैं फिर यह हो रहे हैं उनको मोटिवेट करने के लिए जो है हम चाहते हैं आप अपना थोड़ा स्टोरी बता और अपने वो बताओ ताकि बाकी लोग भी आपकी जैसे जो हैं उनको थोड़ा एक गाइडेंस मिले जी सर ये तो लास्ट सर काफी यह से परिशानी थे लेकिन यह पता नहीं था कि इस तरह की बिमारी है तो यह थोड़ा अपना परिशानी बताओ कि क्या परिशानी हुआ कहां कहां भटके क्या क्या दिक्कत गई और फिर जो इलाज का है तो अपन डिसकस करेंगी क्या होला है लोग बीमारी ही नहीं पकड़ पा रहे हैं और भटक रहें दूसरे जगह ठीक तो जैसे आप थोड़ा अपना स्टोरी बताओ तो लोगों को थोड़ा स्वाज में आगए कि ऐसी प्रॉलम होती है तो करना क्या है थोड़ा स्टोरी ब बाकि दबाय वहीं चल रही थे यह काफी लंबे समय तक चलता रहा तक्रिवन 7-8 सल चला पूरा इसी तरह सिटम लेकिन प्रॉब्लम सौर्ट आउट हुई ने फिर बीच में बढ़ किया कि मुझे एक्सेस बिल्कुल एसिड़ी बहुत ज्यादा बनने लगी और पूरा जल दबाय चलता रहा फिर थोड़ा पॉजिशन नॉर्मल हुआ लेकिन वह अप्टूद मार्क ठीक नहीं था जैसा होना था वैसा हुआ नहीं नॉर्मल चल रहा है जैसे चल रहा था वैसे चल रहा सब कुछ अब होते होते प्रॉब्लम जानी रही है पेट में भी मडोड पर अब मडोड होने लगा था प्रिट में लेकिन कुछ इश्व निए अब दबा खाओ तो ठीक दबा खाते खाते में भी परिशानिय रहती थी लेकिन इसका पर्मानेंट सोलीशन नहीं था तीन-चार साल उधर निकल गया फिर उसी तरीके से और मतलब इसका कोई सोलीशन मिल तो उन्होंने जो दवाए चलाई वो दवाए इसका काम भी मतलब नहीं कर रही थी बस आप खाते रहो और बस चलते रहागा गाड़ी बस उसके अलावा और कोई बात नहीं था अगर है तो तो उसे कहाए हो और घ्लाव में आप पहले हुआ है तो एक छी चूटा मैं चाई मारा था फिर बीच बीच में दुमी एक ड़ए साल पहले तो वहां पे गया तो वहां भी उन्होंने पना जो भी प्रोसेस रहा भोला है ठीक हो जागा तो देड़े साल तो मैं दवाई खाया पूरा जो भी उनका सजेशन था सब कुछ माना लेकित मोटा मोटी तौर पर कुछ ज्यादा बेनिफिट हुआ नहीं उससे और हलका इंप्रूइमेंट था कुछ वैसा था भी नहीं और मुझे रिलेक्स नहीं फिल हो रहा था मतलब बी है तो फिर उसके बात किया हुआ कि फिर आप से बात हुई वह आपके ओफिस में कॉल किया गया तो फिर आप से जब से कंसर्ट किये तो उसमें फिर काफी रेलिफ हमको मिला तो सबसे देखने वारी बात यह है कि पहले तो बीमारी पकड़ में आ रही है पकड़ में आ रही लोगों को सबसे बड़ा प्रॉल्म यहां पर स्टाट होता है अभी एस्टी के दावा चल रही थी आई विएस है तो आई विएस की दावा चल ही नहीं रही थी है चाहिए आपको अपने पर कंट्रोल रखना आपके एक डिस्सिप्लीन फॉलो करना इन सब के बारे में तो करने वाली बात है उस समय सुनने में तो अच्छा लगता है लेकिन बाद में पेशेंट तो भटकता ही रहता है और वो परिशानी बने रहती है जब मैं डॉक्र से पास गया तो मैं एक दो चीज़ और देखा था सर नोटिस किया कि वहां पर ऐसे से पेशेंट है जो कि साथ एक साथ साल से आ रहे है सेविन सेवन यएर्ज से बस वो खा रही दवा मैं भी तीन-चार साल गया था, तीन-चार साल तर तौ पांचे साल मेरी भी हो जाते हैं तो कुल मुला के बात है कि घानी से जादा तर लोगों की कहानी ऐसा ही है और आप भी आज जो यो लोग वीड कि यह वाला पार्ट से लोग बहुत ज्यादा दुखी है तो सैथ यह सब देख के उनको समझ में आगा कि सब एक ही चीज से रिलेटेड है इन्जाइटी वाला बात है सबसे बड़ी बात है ना सरी यह बीमारी है जिनको उनको तो 90% लोग को पता भी नहीं कि बीमारी उनको है कि यह केस मेरे साथ भी हुआ कि डिप्रेशन एंजाइटी की जहां तक बात है तो आदमी को लगता है ना कि यह किसी और चीज से इसका कनेक्शन कहीं और है लेकिन इसका कनेक्शन खुद हमारे अंदर ही हमारे पेट से रिलेटेड है लेकिन समझ में कुछ आता नहीं अब पाजिटीव पाद टीव कुछ भी यह दम अटा रहता है दिमागें लेकिन पता ही नहीं चलता है कि यह उस से कनेक्टेड है यह तो बाद में जब आप डैगनेसिस करते हैं उसके बात पता चलता है कि हाँ आप लोग की बाते सुनके यह फिर ऑप लोग सचाहिशन लेनिके तो पूरा हंड़ेट परफेंट तो समझने वाली बात यह है कि कहां एक छोटा सा पेट का बिमारी जिसका इलाज नहीं हो पा रहा है बाद में आईबियास हो रहा है पेसेंट एक्जाटि डिपरेशन में उसके चक्कर में जिन्दिगी के बहुत सारे चीजे में वह स्ट्रग करने में वह परिशान हो जाता है आपका भी जो केरियर है उसमें काफी सारा डिस्टर्बेंस आया होगा बहुत सारा चीज नहीं है नौर्मल ले नौर्मल लाइफ तो जी नहीं सकता सर इंसान जिसको इस तरह के परिशानी है और वह एलोपैत का चकर काट रहा है मेरे नहीं होगा इलाज खत्म नहीं होगा आप पर्माणिंट उनसे पर रहेंगे लाइन अप रहेंगे उनसे बस दवाब चलता रहेगा जीवन इसी तरह से चलता रहेगा और काफी परिशानिया भी फेस करता है इंसानिस में डिप्रेशन इंजाइटी के साथ बहुत सारी वीक तो यहां पे सबसे समझने वाला बात यह कि मेडिसीन में इसका इलाज नहीं चुपा है कुम उलो पेषिन कि मेडिसीन हो। गता है, और सब मेडिसीन लीडिकिया। को सब भर में तंटना के स्मė lucar. चार पांच महिने उन्होंने उन्हों दवाई खिलाई जब उनको लगा कि इनको relief नहीं हो रहा है इनके problems में तो उन्होंने खुद कहा कि ये मुझसे नहीं होगा ये सबसे अच्छा डॉक्टर होता है जो ऐसा बोल देता है वो दुनिया का सबसे अच्छा डॉक्टर होता है पेशेंट को घजीटे रहना सबसे खतानाख सबसे बेकाशी है तो उन्होंने बता दिया न मैं होता है आपका डे टू डेल आई बहुत सफर होता है आप अपने जॉब पर नहीं कर पाते अपना को एक्जाम है उसकी तैयारी में दिक्कत होती है लोकल सोचल डिसे बिल्टी हो जाती है वहां पर उसे कंज्यूम करने होता और पेशंट बेहाल रहता है कि मैं करूं तो करूं अब थोड़ा अपना थोड़ा इंप्रूव्मेंट बताओ किस की चीज में उप्रूव्मेंट है एक्जाइटी का क्या स्टेटस है आईबियास के इटिस तो शेयर टो नील है बाके तो शोचल लाइस है तो थोड़ा बाट वह रहता वह तो अपना इस्वू है लेकिन वह और जो वीकनेस था और जो डलनेस था वो भी खतम है बीच में उधर क्या हो रहा था कि एसे डिटी जाहादा फॉर्म होता था तो अब तो दबा भी मेरा कम हो राजेसे कि आपके हिसाब से कि दबा भी बंद भी करना है मुझे तो कोसिस तुम्हें खुद ही कर रहा हूं लेकिन अभी क्या हो रहा है कि एस डिटी भी बहुत हद तक ना के ब्राबर है तो इसका मतलब कि दबा भी छूट जाएगा वह इस डिटी वाली दूसरा ये कि पेट में जो एठान व ममोड था वो पहले उधर बहुत अच्छा था बीच में भी थोड़ा बीच में डाउन हो होता है लेकिन वो ठीक हो जाता है एक लिस यह तो रहता है कुछ गड़बड होगा लेकिन ठीक भी हो जाएगा सबसे बड़ा प्रॉल्म कि है कि हाँ ठीक होने वाला कॉन्फिदेंस का बात है जब आप उसको एक बार एक्सपीरियंस कर चुके होते हैं तो जितने लोग भी है उनको यह ध्यान रखने का जो इलाज करवा रहे हैं फिर जो फ्यूचर में करेंगे बीच बीच में थोड़ा बहुत गड़बड होता रहता है लेकिन नहीं पता चलता लोगों को मने आइडिया नहीं रहते कि हाँ यह बीमारी है पता भी चल जाए तो इलाज तो उसका ह हाँ जी सर वो वो सबसे बड़ी इश्यू थी कि जैसे एसीड बनता था हालाकि दावातों में पहले अलोपेथ वाली खा ही रहा था ऐसा नहीं कि वो नहीं खा रहा था खा रहा था लेकिन उससे ठीक भी नहीं होता था वार एक चीज़ प्रॉब्लम होती थी चुकि खाने क अब कुछ भी खा ले रहे हैं मटर पनीर खा जा रहे हैं मश्रूम खा रहे हैं अब खाने के बाद प्रॉब्लम होता था अब आप आप रात को सोई हुए हैं सुबह आप उठते तको गले में पुरा जलन फील होता था ऐसी डूपर आता रिफ्लक्स करता था पूरा वो ची मैंने में काफी कुछ कंट्रोल में है हम उस रास्ते पर हैं जहां से ठीक हो रहे हैं मरीज को पता तो चले कि किस रास्ते जाना है या फिर कहां पर सॉलूशन मिल रहा है सबस्यादा लोग भटकते इससे लिए हैं तो राकेस थैंक्यू और लोगों को मोटिवेट करने एक और इसके बाद जो है अपन आगे बात करेंगे तुम्हारी इलाज में आज क्या अड़ करना है आज मैं बना इसलिए रहा थे क्या है अभी एक मरीज जो था वो सुसाइट कर लिया तो ऐसा तो नहीं होना चाहिए क्योंकि एक छोटा सा प्रॉलम से कोई तरह परिशान हो ज जा रहे हैं कि जिसका कोई हद नहीं है तो इसलिए मैं एक नया इस ट्राइब कर रहा हूं ताकि जो लोग ठीक हो रहे है न वो लोग तुमसें वीडियो देखके उनको पता तो रहे हां कुस तो सलूशन है अब इसमें प्रॉब्लम यह है ना सर कि यह इन्जाइटी और इक गनेक्टिवीटी सर साइकल बन जाता सो यह आपसका अन्जाइटी इसमें लोग इतना परशान हो जाते हैं कि इतनी बुरी बिमारी है ना सर यह कि चलता-फिडता पेशेंट है चलता-फिडता पेशेंट बनार लाकर लगता इनसान को अब असको ठीक ही नहीं हूने रेता है इसमेले में निवाग्ते वार्थर मुझे वेशन रहें अंकी इन दिखार सब्सक्रिक reactor में कि आप जैसे लोग हैं अभी ताकि हम लोग जैसे पेशेंट का इलाज हो पा रहा है संभव है तो मुस्किल है वी इस क्या होता है सीम तो सेम वर्ड बहुत सारे लोग बोलते हैं तो उसमें ये चिस समझ में आ गया है कि हम चाहे कितना भी नॉलेज बता दें यूट्यूब मे है क्योंकि वह इतनी बार फेलियर हो चुका होता है उसके अंदर हिमत ही नहीं पड़ती कुछ नया करने का या फिर कहीं इलाज कराने का तो यह तो सबसे बढ़ा चीज है सर बहुत दिक्कत है इस बात में तो बिल्कुल है सर की हिमत टूड जाता है सर लोगों का हिमत अधिक्त है उनको पता चले कि हाँ यह था भी लाज है ऐसे भी पेशेंट है कई बार उनको लगता सिर्फ महीं एक बदकस्क्राइब जो पूरी दुनिया में घूम रहा हूं तो ऐसे पता चले कि हाँ आँ बई ऐसा भी सिंप्टाम आता और ऐसे भी मरीज होते हैं उनको य पर चक्कर के आँ पर पूरा मिस्गाइड और डिसहर्टन हो जाता है तो ऐसे लोग को मोटिवेशन आप जैसे लोगों से ही मिलेगा जो भूगत चुके हैं और उनको एक लोग को कन्विंस कर रहे हैं हाला कि उनको हम उनको चुकिए ऐसा विस्वास है कि यह ठीक हो है ना गुड़ बच्पन से उनको आइडिया होता लगता है वो चक्कर क्या होता है वो जब तक दो तीन साल भटकते नहीं ना तब तक वह वाला एक्सपीरेंस आता है यह हो जाए है अभी उनको नया ही हुआ है यह चीज़ जो जो जी सास्वे सिम्टम से बताते हैं तो हम तो समझ गए कि उनको इसी तरह के परिशानी हो यही प्रॉबलम है क्योंकि वो सिम्टम बता रहे था हमको मैच कर रहा था हम उनको समझाएं कि देखे इस तरह इस तरह का तो लेकिन अभी उनको कहाना कि फेद ने मेरी बातों को क्यों मानें सबसे बड़ी बात है कि मेरी ब बताइए आपको इसका हम अच्छा रास्ता बताएंगे जिससे आप पर्मनेंटली ठीक हो सकते हैं ऐसा मैंने कहा हुआ है और आज से हमें सबसे इंपोर्टन क्या होता है सबसे लोगों को एचीज और बताना है जो आप डाइट खा रहे हो ऐसा नहीं लगता आपका आपको यह चीज़ क्लिया रहे हो आपके बगल के तुकान पर मिल रहा है और आप खाते आ रहे हो बस थोड़ा सबस्क्राइब है और एक चीज़ और लोगों को समझाना पड़ेगा डाइट कुछ फिक्स नहीं है हर पंदरा दिन में इसको बदलना पड़ता है ठीक है और दीरे ठीक होता है तो यह राकेश की कहानी है अगर आप कोई पूछें के सारी डाइट बता दीजें नहीं पता रहे तो मुझे क्या डाइट है जैसा राकेश बताएगा भई मेरे कुसारा बैसा हो रहा है तो ऐसा डाइट देना पड़ेगा तो धीरे दीरे ही चेंज़ आत होगा है ठीक तो थैंक यू राकेश आई होब तुम्हारी स्टोरी सुनके साथ बहुत सारे लोग मोटिवेट होंगे ठीक है और जानेवाद सब्सक्राइब